हेलो नमस्कार, आप देख रहे हैं WORLD REPORT। इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जुड़ रहे हैं जितने भी संविदा कर्मचारी हैं जो बिहार सरकार के सरकारी विभागों में संविदा के आधार पे, नियोजित कर्मियों के आधार पे, दैनिक वेतन भोगियों के आधार पे या फिर आउटसोर्स के आधार पे विगत कई वर्षों से अगर आप बिहार सरकार के 45 विभागों में से किसी विभाग में काम कर रहे हैं, ऐसे में आप तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को लेकर बहुत बड़ी खबर के साथ साथ बहुत ही अच्छी खबर है। सबसे पहले आप तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को बता देना चाहते हैं कि कल की कैबिनेट में आप लोगों के फाइलों पर मुहर नहीं लगा, जिसका मुख्य वजह है कि सामान्य प्रशासन विभाग के कुछ पदाधिकारियों के कारण आप लोगों के फाइल सही समय पर मंत्रिमंडल नहीं पहुंच पाया, जिसके वजह से वहां पर मुहर नहीं लग सका। ये भी जानकारी आ रही है सूत्रों के हवाले से कि आप लोगों के फाइल पर जो डिटर्मिनेशन प्रक्रिया चल रही है पूर्णतः किसी भी विभाग, किसी विभाग को लेकर के जो है जारी नहीं हुआ था, लागू नहीं हुआ था, कंप्लीट नहीं हुआ था, जिसके वजह से सही समय पर उसे फॉरवर्ड डिस्पैच नहीं किया गया। अब यहाँ पे आप तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को बता दें कि आप लोग निराश मत होइए। इसका मतलब ये नहीं है कि आगे जो कैबिनेट आएगी उसमें आप लोग को तोहफा नहीं मिलेगा। देखिए, सरकार का मुख्य एजेंडा है कि विधानसभा चुनाव से पहले जो उन्होंने कहा है वो उनको करना पड़ेगा, तभी जाकर के उनको वोट भी मिलेगी, उनको बहुमत भी मिलेगा, इसीलिए वो ऐसा करेंगे। आप लोगों को बता दें कि आप लोगों को थोड़ा सा धैर्य रखना है, क्योंकि सामान्य प्रशासन विभाग के अधिकारियों के द्वारा ये भी जानकारी आ रही है कि आप लोगों के काम बहुत जल्द ही होंगे। ये निर्धारित नहीं किया गया है कि किस कैबिनेट से और किस तारीख को आप लोगों का काम जो है पूर्णतः हो जाएगा, लेकिन उन्होंने बताया है कि काम लास्ट फेज में है और जैसे ही काम कंप्लीट हो जाएगा मैं आपको कैबिनेट से 3-4 दिन पहले आप लोगों को WORLD REPORT के माध्यम से जानकारी प्रोवाइड करने का काम करेंगे। साथ ही आप तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को यहाँ पे बता दें कि आप लोगों को लेकर के बहुत बड़ी खबर के साथ साथ बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि आप लोगों को लेकर के ऐसे ही कुछ खबर आई है। सबसे पहले उस खबर को लाइव प्रूफ में दिखाने के साथ साथ बताने से पहले एक छोटा सा अनुरोध करना चाहेंगे कि ऐसे ही खबरों को देखने के लिए WORLD REPORT को सब्सक्राइब कर लीजिए, खबर को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए, इससे पॉजिटिव मोटिवेशन बनता है और इसी मोटिवेशन के साथ आप लोगों को काम को आगे करवाने को लेकर के अग्रसर होते हैं। तो अब आप तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को यहाँ पे बता देना चाहते हैं स्पष्टीकरण के साथ, क्योंकि आप लोगों को लेकर के सुप्रीम कोर्ट यानी देश के सर्वोच्च न्यायालय का बहुत बड़ा आदेश पारित हो गया है। सबसे पहले आप तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कल्याणकारी राज्य में समान काम के लिए समान वेतन मिलना ही चाहिए। समान कार्य के लिए समान वेतन के सिद्धांत पर मुहर लगाते हुए शीर्ष अदालत ने कहा कि अस्थायी कामगार यानी कि संविदा कर्मचारी जो अस्थायी है उन सभी को अस्थायी की तरह मेहनताना पाने के हकदार हैं। वो कृत्रिम मानक निर्धारित कर दोनों के बीच अंतर करना गलत है।
एकल पीठ ने कहा कि कामगारों को उसका उचित मेहनताना तो मिलना ही चाहिए। जस्टिस जे एस खेहर व जस्टिस एम ए बोबड़े के पीठ ने कहा कि कर्मचारी दूसरे कर्मचारियों के समान काम या ज़िम्मेदारी निभाता है तो उसे दूसरे कर्मचारियों से कम मेहनताना नहीं दिया जाना चाहता। कल्याणकारी राज्य में तो इस तरह का भेदभाव नहीं किया जा सकता। कोई व्यक्ति स्वेच्छा से कम वेतन पर काम नहीं करता, बल्कि उसे ऐसा करने पर मजबूर किया जाता है। समान कार्य के लिए समान वेतन न देने उस व्यक्ति का शोषण करना ये कानूनन अपराध है। पीठ ने अपने फैसले में यह भी कहा है कि भारत ने आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकार से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय घोषणा पत्र 1966 पर हस्ताक्षर जो है कर रखा है। इसमें समान कार्य के लिए समान वेतनमान देने की बात कही गई है। सुप्रीम कोर्ट ने लगातार जो है तमाम राज्यों को इस बात को लेकर के नोटिस जारी कर दिए हैं। साथ ही ऐसा कहा गया है कि जिन राज्यों में ईपीएफओ, ईएसआई नहीं मिलता है, उन विभागों को लेकर के जो है ईपीएफओ के सचिव ने तमाम राज्यों को उसको लेकर के भी जारी कर दिए हैं, क्योंकि अब तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को ईपीएफओ, ईएसआई का लाभ भी मिलेगा और साथ ही आप लोगों को समान काम के, यानी कि आप लोग जिस विभाग में जिस पद पर काम कर रहे हैं उसी पद पर सरकारी विभाग के कर्मचारियों को कितना मिलता है उसी के समानांतर आप लोगों को दिया जाएगा। इस बात को लेकर के बिहार के माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने पहले ही स्पष्टीकरण दे दिया है कि अभी जो मतलब कि तय तिथि में जो संविदा कर्मचारियों को मिल रही है सुविधाएँ, वो कहीं से पर्याप्त नहीं है, जिसको लेकर के बिहार के माननीय मुख्यमंत्री महोदय नीतीश कुमार ने जब मन बनाया कि संविदा कर्मचारियों को नियमित के साथ साथ तमाम तरह की सुविधाएँ प्रोवाइड करेंगे, उसके लिए समान उन्होंने स्पष्टीकरण देते हुए आप लोग को साथ में वेतनमान के साथ साथ ग्रेड पे देने की भी बात की, पे बैंड से सिक्योर करके डीए का लाभ भी देने की बात की। तो संविदा कर्मचारियों को लेकर के बिहार सरकार भी एकदम सक्रिय है। अब यहाँ पे आप तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को बता दें कि आप लोगों को लेकर के, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने तो कह दिया है कि पूरे देश में एक समान वेतन देने की तैयारी होगी, यहाँ तक कि केंद्र सरकार भी इस पर हामी भर दी है और केंद्र सरकार के तरफ से भी सभी राज्यों को नोटिस चला गया है। अब यहाँ पे आप तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को बता दें कि स्पष्ट रूप में कहा गया है कि संसद से जो है मौजूदा सत्र में यह बिल पारित कराना चाहती है सरकार। इस बिल के जरिए जो है चौवालीस श्रम कानूनों को बदलने की है तैयारी। इनमें शामिल है वेतन, सामाजिक सुरक्षा, औद्योगिक सुरक्षा और औद्योगिक संबंध कानून। यानी कि तमाम श्रम संसाधन विभागों को लेकर के भी कहा गया है कि यानी कि श्रम कानून आईएलसी सिफारिशों के अनुसार संविदा कर्मचारियों को, यानी कि तमाम विभागों के संविदा कर्मचारियों को जो उचित मानदेय होता है, यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट के पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने भी स्पष्ट किया था मिनिमम मजदूरी को लेकर के कि छह सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से अठारह हजार रुपये महिला कर्मचारियों को लेकर के होगा। साथ ही संविदा कर्मचारी जो बिहार सरकार के सरकारी विभागों में, अब यहाँ पे आपको बता दें कि आप लोगों को यह भी देखा जाएगा कि कितने वर्षों से आप काम कर रहे हैं, उसी के हिसाब से आप लोग के वेतनमान को सेट किया जाएगा। सरकार ने यह भी कहा है कि आप लोगों को डायरेक्ट जो है सैलरी अब जो है bihar सरकार से, यानी जो भी सरकार की ट्रेजरी डिपार्टमेंट होती है उससे आप लोगों को दिया जाएगा, जिससे आप लोगों के मानदेय में किसी भी प्रकार की धांधली नहीं होगी। लेकिन एक बात यहाँ पर बहुत ही अच्छा लगा कि सरकार कभी जो है मानदेय की बात नहीं कर रही है। सरकार मीडिया ब्रीफिंग में सरकार से जब भी बात की जा रही है, सरकार मानदेय की बात नहीं कर रही है, सरकार सिर्फ कह रही है वेतनमान, यानी कि न्यूनतम वेतनमान को लेकर के सरकार कह रही है। ऐसे में संविदा कर्मचारियों को लेकर के ये बहुत बड़ा जो वर्ड है वो कहा जा सकता है, क्योंकि जैसे ही आप लोगों को वेतनमान की कैटेगरी में ला करके सरकार खड़ा कर देगी तो तमाम तरह की सुविधाएं आप लोगों को ऑटोमेटिक प्रोवाइड होने लगेंगे। और जिसको लेकर के यहाँ पर स्पष्टीकरण भी दिया गया है कि कैडर बना करके संविदा कर्मचारियों को तमाम तरह की सुविधाएं प्रोवाइड की जाएगी। अगर कैडर आप लोग के बनाए जाते हैं, क्योंकि संविदा कर्मचारियों की जनसंख्या बहुत ज्यादा है, आकलन करते हुए कैबिनेट मंत्री ने इसको लेकर के भी स्पष्टीकरण दे दिया था, जिसके बाद जो है इसमें यही देखा जा रहा है कि जो वित्त विभाग के जो मंत्री हैं, जो विजय कुमार चौधरी हैं, उन्होंने स्पष्टीकरण देते हुए कहा है कि जितने भी संविदा कर्मचारी हैं उन सभी को लेकर के फाइल जो है जैसे ही सामान्य प्रशासन, सामान्य प्रशासन विभाग भी वही देखते हैं, इसीलिए सामान्य प्रशासन विभाग से जैसे ही आप लोगों के फाइल पूर्णतः कंप्लीट होकर के निकलेंगे तो ये मा-, मा-, माननीय मुख्यमंत्री महोदय के पास समीक्षा के लिए जाएगा, वहां से निकल करके वित्त विभाग को जाएगा, वित्त विभाग से फिर श्रम कानून के अनुसार श्रम संसाधन विभाग जाएगा, उसके बाद उसे मंत्रिमंडल में प्रस्तावित किए जाएंगे, जहां पर माननीय मुख्यमंत्री महोदय bihar कैबिनेट की मुहर लगा करके पूरे राज्य में उसे लागू करेंगे। और जो संविदा कर्मचारी लगातार इस अरसे में बैठे हुए हैं कि उनको त-, तोहफा कब मिलेगा, उनको न्यूनतम मजदूरी कब मिलेगा, उनको वेतनमान के साथ साथ NPS, mediclaim policy, accidental insurance, सप्ताह में छुट्टी, राष्ट्रीय छुट्टी, ईपीएफओ, ईएसआई, अनुकंपा, ग्रेचुइटी, रिटायरमेंट, तमाम तरह की सुविधाएं कब मिलेगा। तो आप लोगों को बता दें कि सरकार महकमे में है और सरकार के विभाग के पदाधिकारियों भी महकमे में है, क्योंकि bihar सरकार जब मन बना ली है कि संविदा कर्मचारियों को तमाम तरह की सुविधाएं धरातल स्तर पर देना है, इसमें कहीं से हस्तक्षेप जो है हो ही नहीं सकता है, क्योंकि ये तमाम राज्यों को लागू करना है। सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, देश के सर्वोच्च न्यायालय के आदेश को कोई टार नहीं सकता है, क्योंकि समान काम के लिए समान वेतन का अधिकार प्राधिकरण जो है उसमें संशोधन करके आप तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को तमाम तरह की सुविधाएं प्रोवाइड की जाएगी।